चारो और, पाप, अत्याजाद, देखकर आपको यही पिर्टित हो रहा होगा कि अब कल्यूग खतम होने वाला होगा, लेकिन ऐसा नहीं है, अभी तो कल्यूग के लाखो वर्ष बाकी हैं, इस द्रश्टी से आप स्वयम समझ सकते हैं कि जब घोर कल्यूग आएगा तो हम अनुमान भी नहीं लगा सकते हैं, हैरानी की बात यह है कि इनसान को भी इतनी बार धर्थी पर दुबारा जनम लेना पड़ता है, इसी जनम मिर्त्यूग के बंदन से बचने के लिए सास्त्रों में मोच की बाते की गही हैं, कल्यूग की आईउग चार लाख बस्तिस हज है, अभी तक कल्यूग के केवल 5122 साल ही बीते हैं, अथार्थ कल्यूग के अभी भी 426,888 साल बाकी हैं, अब आप खुदी समझ सकते हैं कि अभी तो कल्यूग का छोटा सा भाग भी नहीं गया है, और अभी से ही ऐसा लगता है कि मानो गोर कल्यूग आ गया हो, इसलिए धर और ग्रंतों में यह बताया गया है कि अंत कल्यूग में अपने माबाप की सेबा करें, अपने इर्दगिर्द जरोतमन लोगों को और जानवरों को दानपुन करें, देवी देपताओं के हवन करें, जीवन में कुछ अच्छा और प्रेणदाई कारे करें, जिससे समाज में और देज में आपके द्वारा अच्छाई फैले, इससे आपके जीवन में विशेश फल की प्राप्ति होगी, आप और आपका परिवार कल्यूग के प्रकोप से बचे रहेंगे, हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, इस तरह की प्रेणादाईक ज्यानवर्दक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद